रादे रादे आज मैं पांच नंबर के लड़ू को पाल के लिए ड्रेस बनाने जा रही हूँ तो इससे पहले कि हम वीडियो शुरू करें हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी के बटन को दबा दे तो आए ये शुरू करते हैं तो मैंने ये चोली तयार करके रखी है यदि आपको इस चोली का वीडियो देखना है तो मैंने वीडियो का लिंक डिस्क्रप्शन बॉक्स में दे दिया है देखिए इस बार हमें क्या करना है ये चोली इतनी बनाने के बाद हमें हर बार हाफ हाफ क्रोश्या और करना है देखिए दो मैं चैन लूँगी दो चैन लेने के बाद मैं डबल हाफ क्रोश्या परते एक चैन में करूँगी अपनी देखे ऐसे धागा लिया इसमें से निकाला और यहां से ऐसे अपनी सभी चैनों में से यह धागा लिया निकाला और तीनों को एक साथ निकाल दिया सा, मैं अपनी सभीां एक निमे से बना लूँगी मैं देखे मैं अपनी यह लाइन कंप्लीट करके दागे को कट कर दिया अब मैं यहां पर अपना दूसरे रंग का दागा जोड़नी जा झारी हूं देखे मैंने जाहां धागा कट किया था वहीं पर दूसरे रंग का धागा जोड़ दिया है अब देखिए मैं यहाँ पर दो चैन बना ली मैंने अब तीन चैन बनाओंगे मैं यहाँ पर एक दो तीन यह मेरी फर्ष्ट उसकी हो जाएगी हाफ क्रोशिय की एक दो तीन और यह चार पांच चैन बनाई इसके बाद मैं एक छोड़ कर अगले में देखिए इसमें हाफ क्रोशिय करूँगी देखिए इसमें हाफ क्रोशिया क्या इसके बाद मैं तीन चैन बनाऊंगी तीन चैन बनाकर मैं एक छोड़के नैस्ट में देखे ये वाला उप छोड़कर अगले में फिर हाफ क्रोशिया बनाऊंगी मैं फिर तीन चैन लूँगी ऐसे ही एक छोड़ के अगले में ये नैस्ट है जो मेरा इसमें हाफ क्रोशिया बनाऊंगी ऐसे ही बनाते हैं मैं अपनी लाइन को कम्प्लीट कर लूँगी देखिए देखिए ऐसे ही मैंने अपनी लाइन को कम्प्लीट कर लिया है और यहाँ पर भी मैं तीन चैन बनाऊंगी यह मैंने तीन चैन बनाई और जो मेरी ये सेकंड चैन थी ये वाली सेकंड चैन थी इसमें जोड़ दूँगी देखिए अब मुझे क्या करना है जो मेरा ये फर्ष्ट फर्ष्ट वाला देखिए ये आया स्पेस इसमें स्टार्टिंग में हाफ क्रोश्या करना है फिर मुझे डबल हाफ क्रोश्या करना है देखिए ऐसे, अब मैं तीन दफ़ा डबल क्रोश्या करूंगी देखिए, एक, ये दो, ये तीन, तीन पर मैं डबल क्रोश्या किये, अब मैं हाफ डबल क्रोश्या कर रही हूं देखिए, तीनों को एक साथ निकाल दूँगी, अब मैं एक सिंगल क्रोश्या करूंगी देख पिर डबल half crochet करूगी यह तीन लिये मैंने तीनों को एक साथ निकाल दिया अब मैं डबल क्रोश eatre करूँगी 3 दफाध कि एक कि दो कि तीन अब मुझे डबल हाफ क्रोश आ करना देखिए दागे को लिया तीनों को एक साथ निकाला अब मुझे यह half crochet करना है ऐसे ही करते हुए मैं अपनी सारी line को complete कर लूँगी देखिए ऐसे ही बनाते हुए मैंने अपनी line को complete कर लिया है और अब मैं इसको यहाँ पर joint कर दूँगी इसके बाद देखिए मुझे जो निके यह half crochet बनाया था यहाँ पर आना तो एक chain लेकर मैंने जो यह half crochet बनाया था इसमें से देखिए ऐसे निकाल लूँगी और फिर मैं चार chain लूँगी एक दो तीन और चार पहले मैंने उपर तीन chain ली थी अब चार chain लूँगी चार chain लेने के बाद मुझे जो यह मेरा देखिए यह half crochet यह वला इसमें यहाँ से crochet डालकर ऐसे निकाल लूँगी देखिए और ऐसे बना लूँगी यह मेरी एक chain आ गई इसके बाद देखिए फिर मुझे चार chain लेनी है एक दो तीन चार चार chain लेनी के बाद फिर मेरा जो यह half crochet इसमें यह डाला मैंने उक निकाला और बनाया देखिए यह मेरी दो आ गई अब मुझे फिर चार chain लेनी है चार और मुझे फिर इसी में half crochet में ऐसे डालकर half crochet बनाना है ऐसे ही मुझे यह पुरी line complete करनी है चार देखिए देखिए ऐसे ही बनाते हुए मैं अपने last पर आ गई हूँ यहापर फिर मुझे half crochet बनाना है देखिए और अपने दागे को इसके साथ देखिए कट कर देना है यहापर मैं अपने दागे को कट कर दूँगे अब मुझे देखिए यह वाला दागा जोड़ना है मैं यहापर देखिए यहापर अपने यह वाला दागा जोड़ना है यह दागा जोडने के बाद मुझे फिर देखिए starting में starting में मैं हाफ क्रोश्या बनाऊंगी यह मैंने हाफ क्रोश्या बनाया अब मैं डबल हाफ क्रोश्या बनाऊंगी दागा लिया मैंने यह लिया और इसको निकाल दिया तीनों को एक साथ अब मैं डबल क्रोश्या बनाऊंगी देखिए एक पहले मैंने देखिए तीन बर बनाए थे डबल क्रोश्या इस बर में पांच बर बनाऊंगी यह मेरा एक हो गया यह दो यह तीन यह चार यह पांच अब मुझे फिर डबल हाफ क्रोश्या बनाना देखिए तीनों को एक साथ निकाल देना है अब मुझे हाफ क्रोश्या बनाना है अब मिझे नेश्ट में भी ऐसी बनाना है पहले देखिए हाफ क्रोश्या बनाऊंगी फिर डबल हाफ क्रोश्या बनाऊंगी फिर मुझे पांच बर डबल क्रोश्या बनाने है एक दो तीन चार और यह पांच अब मुझे डबल हाफ क्र बनाना है अब मैं हाफ क्रोश्य बनाओंगी ऐसे ही मैं अपनी पूरी लाइन को कम्प्लीट कर लूँगी देखिए देखिए ऐसे ही मैंने अपनी लाइन को कम्प्लीट कर लिया है अब मैं इसे ही यहाँ पर जॉइंट कर दूँगी और मुझे अब यहाँ पर जो मेरा हाफ क्रोशे लिया था यहाँ पर आना है मैं एक चैन लूँगी और यहाँ पर जा मैंने हाफ क्रोशे अपनाय था इस में इस बर लेते वे धागे को निकाल लूँगी देखे यहाँ से ऐसे लूँगी यई मैंने थागे को निकाल लिया, अब मैंने देखिये, स्टार्टिक में 3 चैन ले थी, फिर 4 चैन ले थी, इस बार मैं 5 चैन बनाऊंगी, 1, 2, 3, 4, और 5, पाँच चैन बनाने के बाض मुझे जो ये मेरा Half क्रोशy आ इसमें Double क्रोश्य बनाऊंगी, देखिये, इसमें, यह देखिए, अब मुझे हर एक में अपना डबर क्रोश्या बनाना है, एक, दो, तीन, चार, पांच, पांच पांच चैन लेके, जो मेरी यह हाफ क्रोश्या है, इन में सभी में, जो मेरी यह हाफ क्रोश्या है, इन में मैं डबर क्रोश्या बनाऊंगी, इस बर, देखिए, फिर पांच चैनलोंगी और इसमें मैं फिर देखिए जो मेरा हाफ क्रोशिया इसमें डबल बनाऊंगी, ऐसे ही बनाते मैं इस लाइन को कम्प्लीट कर लूँगी, और देखिए इसमें मैंने बनाए थे, तीन चैनली थी, और मैंने यापर तीन डबल क्रोशिया बनाए थे एक आफ क्रोशिया एक सिंगल क्रोशिया एक डबल आफ क्रोशिया तीन डबल क्रोशिया और फिर मैंने ऐसे ही एक डबल आफ क्रोशिया और एक आफ क्रोशिया बनाए था अगली में इसमें मैंने तीन बर ड्बर क्रोशे बनाए थे वैसे इसमें मैंने पाँच बर बनाए थे अब इस बार मैं चैबर बनाओंगी और ये ह 말씀 जोड़ दूँँगी देखिaj और फिर इस से आगे मैं ऐसे ही जैसे मैंने इसमें तीन चैन बनाओी इसमें चार आपर मैंने पांच आगे मैं छे चैन बनाऊंगी और फिर ये वाला रंग जोड़ दूँगी देखिए इसमें जैसे इसमें तीन बनाए इसमें पांच डबल क्रोशिया बनाए इसमें कलर में मैं साथ डबल क्रोशिया बनाऊंगी और इसमें मैं नो डबल क्रोश इसमें मैंने चार कलर लगाई हैं, इसके बाद मुझे अपनी पत्ती बनानी है, क्योंकि मैं इस ड्रेस के साथ पतिया बनाने जा रही हूँ अब देखिए मैं ड्रेस के लिए ऐसी पत्ती बनानी जा रही हूँ इसके लिए मैंने चार रंग की उन ली है देखिए मैंने सबसे पहले वाइट रंग लगाया फिर ये वला फिर ये वला और फिर ये वला अब देखिए मैं पत्ती बना रही हूँ हमें ऐसी पत्ती बनानी है, तो इसके लिए हमें सबसे पहले white color की उन लेनी है, देखिए मैंने एक नोक बना लूँगी, नोक बनानी के बाद मुझे एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नो, दस, दस चैन ली, दस चैन लेने के बाद मैं तीन चैन और लूँगी दो, तीन, फिर मैं जो मेरी ये दसवी, देखिए ये तीन चैन छोड़कर, जो दसवी चैन थी, इसके अंदर डबर क्रोशिया बना लूँगी, देखिए, ऐसे ही मैं अपनी सभी चैनों में डबर क्रोशिया बना लूँगी, देखिए, ऐसे ही बनाते हैं, मैंने अपनी सभी चैनों में डबर क्रोशिया कर रही है, अब ये मेरे टोटल 11 डबर क्रोशिया आ गई है, अब मैं देखिए, एक चैन लूँगी, इधर किया, इसमें मैंने सिर्फ ऐसे जोइंट किया, और जो मेरा ये है, यहां से बनाना आ देखिए, फिर जो मेरा ये वाला था, इसमें मैं ऐसे देखिए, इस टाइप से ये क्रोशिया डाला, और मैंने डबर क्रोशिया बनाया, देखिए, अगले में भी मैं ऐसे डालूंगी, और डबर क्रोशिया बनाऊंगी, देखिए, ऐसे डाला, और डबर क्रोशिया बनाय एक पर देखिए आप फिर से ऐसे ही मैं हर एक में डबल क्रोश्य डालूंगी देखिए ये मैं अब लास्ट में आ गई हूँ तो इस बार हमें क्या करना है लास्ट में जो मारा ये बचा है इसमें हमें तीन दफा डबल क्रोश्य करना है ये मैंने एक बार किया ये दो ये तीन तीन दफा करने के बाद हमें दो चैन लेनी है दो चैन बनाई फिर मुझे फिर इसी में, जिसमें से मैंने अभी तीन बर किये थे, उसी में से फिर से तीन बर डबल करोशिया करना है, देखे, एक, दो, यह हो गए, तीन, अब मुझे वापिस वैसे ही, देखे, ऐसे, करते वे, यह लाइन कम्प्लीट करनी है, देखे, यह लाइश्ट का मैं छोड़ दूँगी, और यहां तक, बना दूँगी, देखे, मेरा कुछ ही टाइप साएगा, यह दो लाइन, ऐसे दो लाइन आनी चीए, देखे, अब मैं क्या करूँगी, एक चैन बनाऊंगी, और इसमें डालते वे, अपने धागे को, कट कर लूँगी, देखे, एक चैन और बना कर, मैं धागे को, कट कर लूँगी, अब मुझे अपना ये वाला रंग जोड़ना है, इसके लिए देखे, हमें इस साइड देखे, हमारी ये दो आईवे हैं न, ऐसे, तो हमें इधर नी बनाना, इसको इस साइड से, इधर करना हमें, और इधर, मुझे ये वाला जो मेरा हुक है, ये देखे, ये वाला छोड़ देंगे, जो ये वाला हुक है, इसमें धागे को जोइंट करेंगे, जोइंट करने के बाद यहीं से मैं क्रोशिया डालूंगी देखिए और फिर यहां ऐसे निकाल के मैं तीन चैन बनाऊंगी तीन यह मैंने तीन चैन बनाई अब मैं यहां पर जो मेरा यह नोक आई है इसमें देखिए यह मेरे दो हो गए यह तीन हो गए चार पांच छे साथ आठ यह मेरा नो यह दस और यह 11 यह मेरे 11 आए अब देखिए जो हमारा यह बीच का आया पॉर्शन आया यह बीच का इसमें फिर से हमें तीन बर डबल क्रोशिया करना है एक यह दो यह तीन बर में डबल क्रोशिया किया फिर मैं दो चैन लूँगी फिर मैं तीन बर करूँगी दो तीन इधर मैंने 11 बर बनाए थे तो इधर भी मुझे 11 बरी बनानी है देखिए यह ओगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, और यह 11 इस बार फिर मैं ऐसे ही करूँगी इस साइड यह डाला और एक चैन बनाते हैं दागे को कट कट लूँगी इस बार मैं अपना यह वाला रंग जोडने जा रही हूँ देखिए हमारा कुछ इस बार आने लगेगा हमें इस साइड नी जोडने रंग इस साइड ऐसे बैक करते हूए जोडना है इस बार देखिए हमारे बारे में बनाना है तो तीन हमारे यह हो जाएंगे तीन यह चै, तीन यह नो और तीन चोक बार है तो मैं यहाँ पर यहाँ पर जोडन करूँगी यह मैंने धागे को जोड़ा और इस में देखिए ऐसे डालते वे फिर तीन चैन बनाऊंगी तीन यह मेरा एक हो गया यह मेरा दो हो जाएगा इस बार मुझे बारे बर बनाने है तीन, यह चार, यह पाँच, छे, साथ, आठ, नो, दस, यह ग्यार है और यह देखिए बारे बारे बनाने के बाद मुझे फिर से जो मेरा येवला स्पेस आया है इसके अंदर श्रो में तीन बर डबर क्रोशिया करना है एक, दो, और तीन फिर मुझे दो चैन बनानी है फिर मुझे तीन बर करना है एक, दो, तीन, अब मुझे फिर से बारे बर ऐसे ही बनाने है ये मेरा एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, 9, 10, 11, और ये हो गए मेरे 12, देखिए फिर मैं धागे को कट कर दूँगी अब देखिए मुझे ये वाला रंग जॉइंट करना है तो इसमें भी मुझे बारे बरी लेने है देखिए इधर बैक साइड से आगे का हमारा ऐसे आता जाएगा और हमें पीछे से जॉइंट करना है तो इधर मैं 12 ये बार बनाऊंगी तो 3, 3, 6, 3, 9, 3, 12 तो यहाँ पर देखिए यहाँ पर दागे को जोड़ दूँगी देखिए ऐसे लेते हुए यहाँ से फिर 3 चैन बनाई 3 चैन बनाने के बाद मैं फिर से ऐसे ही देखिए क्रोशे को डाला, ये मेरे 2 हो गए, ये 3, ये 4, ये 5, ये 6, ये 6, देखिए हमारे 6 हो गए होगे 3, 3, 6, ये 7, 8, 9, 10, ये 11, ये 12, इस बार देखिए मुझे फिर से जो मारा ये स्पेस है, इसमें 3 बर दबर क्रोशे बनाना है, देखिए 1, 2, 3, तीन बर दबर क्रोशे बनाया, दो चैन ली, फिर 3 बर बनाना है, एक, दो, तीन, अब मुझे वापिस बारे बर बनाने हैं, देखिए 1, 2, 3, चार, पाँच, छे, ये आठ, नो, दस, ये अमारे बनाना है, और ये हो गया बाहर है, यहाँ पर फिर में इस साइड करूँगी, इसमें से निकालूँगी, और एक चैन बनाते वे धागे को कट कर दूँगी, अब देखिए, ये मेरे जो इस तरह गी आएगी पत्ती, और जो मेरे ये धागे निकले वे हैं, इन्हें हम पिछे ही, देखिए पैचे ही, इस टाइप से कर देंगे, जैसी ये वाला धागा है, इसको वाइट में से निकालते वे, देखिए, इस तरह सेट कर देंगे, ऐसे ही मैं पिंक को सेट कर दूँगी, अपने सबी धागों को मैं सेट कर देंगे, और हमारी पत्ती कुछ इस तरह नजर आने लगेगी, पीछे से भी, और आगे से, आगे से हमारी पत्ती कुछ ऐसी नजर आएगी, देखिए ऐसे ही मैंने अपनी कुछ पतियां बना कर तयार कर लिये हैं अब मुझे ये पतियां इस ड्रेस के साथ जॉइंट करनी हैं तो देखिए मैं कैसे जॉइंट करूंगी सबसे पहले मैं अपना ये वला धागा ले लूँगी और इस दागे को मैं जो ये देखिए एक दो और ये थर्ड है इसमें जॉइंट करते हुए देखिए इसमें मैं दागे को जॉइंट कर लूँगी इसमें दागा जोडने के बाद मैं तीन चैन बनाऊंगी तीन चैन बनाने के बाद वापिस मुझे वैसे ही जैसे मैंने पहले पत्ती बनाई थी ये नीचे से निकालते हुए देखिए डबल क्रोश्या करना है दो का एक देखिए ये नीचे से जो ये वाला मेरा नीचे का है इसमें से निकालते हुए मुझे डबल क्रोशिया करना है और मुझे यहां तक डबल क्रोशिया करना है देखिए मैं डबल क्रोशिया क्या है? यहां पर मुझे फिर तीन बनानी है डबल क्रोशिया एक यह दो और यह तीन अब मुझे अपनी पत्ति जोड़नी है तो देखिए पत्ति जोड़ने के लिए मैंने देखिए यह नीचे ऐसे ही लूप बनाई हुई है इस लूप के अंदर मुझे यह वाली पत्ति जैसे मेरी ऐसे सीधी रहनी चाहिए तो मुझे यह इसके अंदर ड़लकर हाफ क्रोशिया बनाना है देखिए हाफ क्रोश्या बनाना है हाफ क्रोश्या बनाने के बाद वापिस मुझे वैसे ही देखिए यहाँ पर मुझे वापिस तीन बड़ वर क्रोश्या बनाने है और फिर वैसे ही निचे से निकालते हुए देखिए ऐसे ही मैं निचे से निकालते हुए इस लाइन को कम्प्लीट करूँगी देखिए देखिए अब मैं लाश्ट में आ गई हूँ इस लाइन को ऐसे ही बनाते हुए मुझे लाश्ट में यह वाला बनाना है और यहाँ पर मैं जे दो छोड़ने है क्योंकि स्टार्टिंग में भी मैंने दो छोड़े थे तो यहाँ पर भी मैं दो छोड़ दूँगी और यहां पर बना कर एक चैन लेकर यहां जोइंट करके धागे को कट कर दूँगी देखे मेरी ड्रेस के साथ कुछ पत्ती ऐसे जुड़ जाएगी मुझे बाकी पत्यां भी ऐसे ही ट्रेस के साथ अलग अलग जैसे मेरी यह एक लूप है इसमें मैंने एक जोड़ लिया हाफ क्रोश्या बना कर जो यह मेरी अगली लूप है इसमें यह वाली जोड़ लूँगी मैं ऐसे ही बनाते हुए बाद में मैं इन सभी पत्यों को जोइंट करूँगी ऐसे ही मैं सभी लूपों में अपनी पत्या जोड़ लूँगी और देखिए ऐसे ही मैंने अलग अलग अपनी सभी पत्यों को इन लूपों में जोड़ लिया है अब मैं इन पत्यों को आपको जोइंट करना बता रही ह इसके लिए देखिए हूँ, मैं इन दोनों पत्यों को जैसे मेरे पास ये दो पत्या हैं, इन दोनों पत्यों को ऐसे मिलाऊंगी, ऐसे मिलाने के बाद मुझे देखिए, यहां से धागा निकालना है और धागे को एक गाट के द्वारा जोड़ देना है अब मुझे क्या करना है, इन दोनों में देखिए, एक बर हाफ क्रोश्या बना लेना है, अब मुझे अपने जितनी भी यह हैं, देखिए, एक इधर हैं और एक यहां पे हैं, इन सभी में हाफ क्रोश्या बनाते वे, अपनी लाइन को कम्प्लीट करना देखिए इसके अंदर और इसके अंदर ऐसे डाल कर मैं देखिए ऐसे में पर्ते क्रीद में डालते वे आफ करोशा बनाऊंगे देखिए ऐसे ही आफ करोश्या करते वे ऐसे ही आफ करोश्या करना है मुझे समीमे देखिए अब मेरी ये नैश्ट पत्ती थी इसको भी बैक साइड से जोड़ना हमें सब को जैसे इसको बैक से जोड़ना था अब इस पत्ती का जो मेरा बैक है इसको और इसको जोड़ना है मुझे देखिए ऐसे ही मैं हाफ करोश्या करते वे ऐसे ही मुझे सब भी पत्तियों को हाफ करोश्या करते वे जोड़ लेना है तो देखिए दोस्तो हाफ क्रोश्य करते वे मैंने अपनी सभी पतियों को जोड़ लिया है मुझे थोड़ी ऐसी शेप देनी है इस डेस में मुझे ऐसी शेप देनी है इन सभी पतियों को तो मैंने एक सेप दे दिये, ये एक पति मैं आप लोगों को ऐसी सेप दे कर दिखा रही हूँ, मैंने कैसे किया, तो इसके लिए देखिए, ये पति हमारी सीधी भी हो जाएगी और सेप में आ जाएगी, तो इसके लिए हमें क्या करना है, इस पति में जो पिछे यह वाला है हमारा यहां पर हमें धागे को जोड लेना है यहां पर हम धागे को जोड लेंगे जोडने के बाद यहां से ही हम देखिए इस धागे को थोड़ा इधर दर कर लेंगे और यहां पर हम एक चेन बना लेंगे एक चेन बनाने के बाद दोस्तों देखिए जो हमारा ये है इसको हम छोड़ देंगे और जो ये हमारा अगला है इसको उठाते वे हम यहां से धागा लेंगे और इसमें से निकाल देंगे आगे देखिए इसको छोड़ देंगे अमेक को और जो यह हमारा नैश्ट इसमें से देखिए ऐसे ऐसे क्रोश्या लेना हमें एक बार फिर से देखिए इसको छोड़ देंगे और इसमें से धागा लिया बस धागे को इसमें से निकाल देंगे ऐसे मुझे ये वाला छोड़ना है और नैश्ट में से यह वाला छोडँगे मैं और इस में से और देखिए लाश्क मैं मुझे यहाँ पर जोडते वे धागे को कट करते ना है अब देखिए इन धागों को हम क्या करेंगे ताकिए हमारे धागे दिखें नहीं हम इन धागे को ऐसे पीछे, सैट कर देंगे ताकि हमारी ये दागे दिखेंगे नहीं ड्रेस में इस दागे को भी मैं सैट कर दूँगी और देखिये हमारी ड्रेस कुछ इस type से नजर आएगी बनने के बाद अब मैंने अपनी सभी पतियों को देखें जब दे लिये और हमारी dres ऐसी नजर आएगी देखिए मैंने अपनी चोली पर भी हाफ प्रोश्या कर लिया था और बाजूआ पर भी हाफ प्रोश्या करकर अपने dres को कम्प्लीट कर लिया था इसके साथ ही देखिए मैंने ये कैप भी बनाई है इस ड्रेस की तो दोस्तों इसके साथ ही हमारी ड्रेस पूरी कम्प्लीट हो गई है तो दोस्तों अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई तो हमारे इस वीडियो को लाइक करें, शेर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें हमारी इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद, रादे रादे फे जे जब दोस्तों आपकारआध रायद वीडियोत आपको वीडियो प्रनाव धन्यवास, वीडियोत आपको लादे प्रादे लादे डाद्स Report